नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Healthy Product Reviews चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं cooking oils की। जी हां, आज की वीडियो में आपको जानने को मिलने वाला है कि कौन सा oil आपकी हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा। इस वीडियो में हम मूंगफली तेल, सरसों का तेल, सोयाबीन, कोकोनट, तिल का तेल, सनफ्लावर, ऑलिव, राइस ब्रान सब की बात करने वाले हैं और इसमें भी आपको फिल्टर्ड, Refined, कोल्ड प्रेस सब की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इंडिया के टॉप ब्रांड्स जैसे कि फॉर्च्यून, सफोला, धारा, पतंजलि, इनको भी आपको वीडियो के अंदर दिखाया जाएगा। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी इंडियन रसोई और खान पान का सबसे मेन इंग्रेडिएंट रहता है तेल, जिसके बिना 90% तक डिशेज है वो नहीं बन सकती। इसको क्वालिटी और लिमिट में खाया जाए तो अच्छा रहता है, लेकिन अगर गलत आइटम और लिमिट से ज़्यादा खा लिया जाए तो आपकी हेल्थ को ये अफेक्ट करता है, जैसे कि वजन के साथ में चर-, चर्बी का बढ़ना, लेजीनेस, हृदय की हेल्थ प्रभावित होना, स्किन के ऊपर इफेक्ट वगैरह वगैरह। तो सब तरह की प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। मोस्टली oils को तीन टाइप्स में हम डिवाइड करते हैं जो कि market में बिकते हैं। टाइप के बाद में हम अलग-अलग oils और ब्रांड की बात है वो करने वाले हैं। टाइप में सबसे पहला और सबसे ज्यादा बिकने वाला oil टाइप है Refined oil। अब यह Refined oil मूंगफली का हो सकता है, सोयाबीन का हो सकता है, कोकोनट, तिल वगैरह किसी का भी हो सकता है, लेकिन टाइप है Refined। Refined oil को जब निकाला जाता है तब हाई temperature पर और केमिकल प्रोसेस से बनाया जाता है ताकि oil की गंध गायब हो जाए और दिखने में वह साफ दिखे और इसकी इंप्योरिटीज भी गायब हो जाए। अब होता यह है कि इंप्योरिटीज के साथ में इसके गुण हैं वो भी गायब हो जाते हैं जब Refined की प्रोसेस है वो शुरू होती है। सिर्फ फैट है वो पीछे बचता है। लोग इसको इसलिए ज्यादा यूज करते हैं बिकॉज एक तो यह दिखने में अच्छा है, साफ है और इसका taste है वो ज्यादा आता है, लेकिन Refined है oil है वो सबसे ज्यादा अनहेल्दी oil मैं इसको बोलूंगा। चाहे वो कोई भी oil हो, अगर वह Refined oil है मतलब उसमें गुण है वो पूरे के पूरे खत्म हो चुके हैं। अब बात filter oil की करते हैं। फिल्टर्ड अब ब्रांड है वो इसके ऊपर ज्यादा ध्यान देने लगे हैं। इस टाइप के oil को लो temperature पर प्रोसेस किया जाता है ताकि इसके पूरे गुण खराब न हो। यह आपको क्लाउडी सा दिखेगा, कलर भी इसका गहरा होगा Refined oil के मुकाबले। थोड़ा सा इसमें odure भी देखने को मिलेगा, थोड़ी सी इसमें गंध भी तेल की देखने को मिलेगी। आपको अगर नॉर्मल taste चाहिए और साथ में हेल्थ भी चाहिए तो आपको filtered oil है वो यूज करने चाहिए। मैं पर्सनली कहूं तो मैं filtered oil use करता हूं क्योंकि Refined में कुछ भी नहीं होता। Filtered oil में गुण भी बचे रहते हैं और इसमें साथ में आपको तेल साफ भी दिखेगा और तेल का जो taste है खाने में, cooking में, वो भी अच्छा देखने को मिलता है। अब बेस्ट ऑप्शन की बात करते हैं जो कि है कोल्ड प्रेस्ड oil, यानी कि कच्ची घानी तेल, जो कि तेलों के ऊपर लिखा हुआ होता है। अब ये जो मैं बात कर रहा हूँ Refined, फिल्टर्ड, कच्ची घानी, कोल्ड प्रेस्ड, ये सब तेल के ऊपर स्पष्ट तौर पर नजर आ सकते हैं अगर आप ध्यान से स्टिकर को देखें तो। अब थोड़ा महंगा ये कोल्ड प्रेस रहता है, लेकिन बाकी सब तेलों के मुकाबले यह बेटर ऑप्शन है। इसको क्रश करके निकाला जाता है ताकि जब मूंगफली से या फिर तिल से कहीं से भी इसको oil को जब निकाला जा रहा हो तब उसके गुण है वो गायब न हो, प्योर oil मिल सके, उसमें गुण है वो भी बरकरार रहे।
अगर आप इसको यूज करते हैं तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। एक तो यह थोड़ा सा महंगा रहता है, बाकी इसकी कुकिंग में जो टेस्ट है वो थोड़ा सा अजीब देखने को मिलता है, इसके लिए लोग इसको कम ही यूज कर पाते हैं। फिल्टर्ड है वो सबसे बढ़िया ऑप्शन है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। अब कौन सा oil यूज करें, मतलब मूंगफली, सरसों, सोयाबीन, नारियल वगैरह, तो इसमें प्रीफर करता है आपका टेस्ट और आपका एरिया जहां पर आप रहते हैं। बिकॉज अगर बात करें साउथ इंडिया की तो केरला और तमिलनाडु में नारियल तेल कुकिंग में सबसे ज्यादा यूज होता है, जो कि वो, वो प्रीफर करते हैं। अगर नॉर्थ और मिडिल इंडिया की बात करें तो मूंगफली का तेल सबसे ज्यादा है वो यूज होता है। पर्सनली मैं बात करूं तो भी मैं मूंगफली के तेल को सबसे ज्यादा कुकिंग में है वो इस्तेमाल करता हूं। कुछ जगहों पर सोयाबीन तेल भी यूज होता है जो सस्ता पड़ता है और टेस्ट भी ठीक ठाक होता है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में और ईस्ट इंडिया में सरसों का तेल भी यूज होता है कुकिंग के अंदर, जो कि थोड़ा सा तेज होता है, लेकिन उनके टेस्ट के हिसाब से ये परफेक्ट है। आप मूंगफली तेल, कोकोनट oil, इसके अलावा सरसों का तेल, सनफ्लावर oil, कोई भी oil है वो यूज कर सकते हैं अपनी चॉइस और टेस्ट के हिसाब से। बाकी आपको ध्यान ये रखना है कि या तो फिल्टर्ड यूज करें या फिर आपको कच्ची घानी मतलब कोल्ड प्रेस्ड oil है वो यूज करना है। मिक्स में मैं तो बोलूंगा कि दो से तीन oil आप रसोई में रखें और उसमें से एक तो मेजरली यूज होगा जैसे कि मूंगफली वगैरह, उसके बाद में थोड़े बहुत दूसरे वाले oil भी आप यूज कर सकते हैं। अब बात ऑलिव oil की करते हैं, जो कि सबसे ज्यादा अभी मार्केटिंग की जाती है। यूरोप में सबसे ज्यादा हेल्थ के नाम पर इसको बेचा जाता है, जो कि पर लीटर एक हजार से ज्यादा रुपए में पड़ता है, महंगा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप सलाद वगैरह में यूज करना चाहे तो ऑलिव oil को यूज कर सकते हैं। बाकी इंडियन डिशेज के हिसाब से मैं आपको बोलूं तो ऑलिव oil जरा भी सूटेबल नहीं है, इसकी थिकनेस ज्यादा होती है, यह मोटा ज्यादा होता है और कुकिंग में यह कंफर्टेबल बिल्कुल भी नहीं होता। मार्केटिंग के नाम पर लोग खरीदते बहुत है, लेकिन मैं आपको पर्सनली बोलना चाहूंगा कि ऑलिव oil ऐसा कोई भी मैजिकल oil नहीं है और इसमें जो कुकिंग में इसकी कंफर्टेबिलिटी है वो बहुत ही कम देखने को मिलती है। इसके बजाय जो हमारे ट्रेडिशनल oil है, मूंगफली वगैरह, उनको आप टेस्ट के हिसाब से यूज करें तो बढ़िया रहेगा। अब ब्रांड्स की बात करें तो fortune, Saffola, Dhara, Patanjali, Sundrop, Dalda, Gemini, ये सब आते हैं, लेकिन इनमें, इनमें से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं ब्रांड। मोटा मोटी तौर पर आपको ध्यान ये रखना है कि कौन सा oil है और उसका टाइप क्या है। फॉर कुकिंग मैं आपको बोलूंगा कि मूंगफली, सोयाबीन, सरसों, तिल का तेल, सनफ्लावर oil, इनमें से आप किसी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फिल्टर्ड या फिर कोल्ड प्रेस्ड होना चाहिए। अब बात वेजिटेबल oil की यहाँ कर लेते हैं। वेजिटेबल oils में वैसे सोयाबीन, सनफ्लावर, ऑलिव, कोकोनट, इन सबको शामिल कर सकते हैं, लेकिन एक स्पेशल oil है पाम oil, जो कि बहुत ही सस्ता होता है और कंपनियां है वो पाम oil को मिक्स करके साथ में बेच देती हैं। तो आपको इंग्रेडिएंट का ध्यान रखना है और जहां पर भी पाम oil है उसको आपको अवॉइड करना है, हेल्थ के लिए वह जरा भी अच्छा नहीं रहता। तो यह थी cooking oil से जुड़ी जानकारी। आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर देंगे। ऐसे ही बढ़िया वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही किसी भी प्रोडक्ट का आपको ऐसे देखना है, जैसे बेस्ट बिस्कुट कह सकते हैं, बेस्ट नमकीन कह सकते हैं, बेस्ट सोप, बेस्ट क्रीम वगैरह, कुछ भी आपको सजेशन देना है तो कमेंट करें, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। साथ में आपकी डिमांड के ऊपर वीडियो बनाने की भी पूरी कोशिश करूंगा। Thanks for watching.